दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए himguard electronics और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस कीजिए। और अगर आप रिपेयर या डीलर हैं तो अपना एड्रेस और मोबाइल नंबर ज़रूर सेंड करिए। Thank you. दोस्तों, Himguard Electronics में आपका फिर से स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है। कल यूट्यूब पे एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जो हम वाटर प्योरीफिकेशन करते हैं pre filter में, तो दोस्तों अब प्योरीफिकेशन कैसे होती है pre filter में, उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एरो दिखाता हूँ, यहाँ से पानी हमारा फीड वाटर जाता है अंदरली साइड, और अंदर कहाँ जाता है, इसके अंदर या बाहर वाली सतह पे। तो इसका क्वेश्चन इसका अंदर वाला स्ट्रक्चर बताएगा। अगर दोस्तों आप ध्यान से देखोगे, ये है हमारी इनसाइड और ये है इसका पानी का इनलेट अंदरली साइड से। आप पास से दिखाता हूँ। अब यहाँ से पानी अंदर निकला है, जो आपको होल दिख रहा है, एक बार मैं यहाँ रख कर आपको दिखाता हूँ। यहाँ से, तो यहाँ से पानी जो है हमारा चारों तरफ से भरना शुरू हो जाता है। ये स्ट्रक्चर इसलिए बनाया गया है कि जो IMPURITIES को फ़िल्टर करने के लिए ज़्यादा सरफेस एरिया मिल जाता है, क्योंकि अंदरली साइड कम सरफेस एरिया है और बाहरी तरफ ज़्यादा सरफेस एरिया है। तो सबसे पहले पानी यहाँ आना शुरू हो जाता है बॉटम से लेकर टॉप तक, और जैसे ही पानी का प्रेशर बढ़ता जाता है तो यहाँ से दोस्तों सबसे पहले यहाँ पानी की प्योरीफिकेशन स्टार्ट हो जाती है। जो इसके स्पन का पोर साइज़ होता है वो फाइव माइक्रोन होता है, मतलब जो इसके छिद्र शेक हैं, जो शेक हैं उनका जो आपस में पोर साइज़ है, छोटे छोटे सुराख हैं, उनका साइज़ फाइव माइक्रोन होता है, इसलिए इसे फाइव माइक्रोन की रेटिंग दी जाती है। यहाँ लिखा होता है स्पन पे, ये देखिए पी एस ज़ीरो फाइव। तो यहाँ से पानी प्योर होकर यहाँ अंदर आ जाता है। जो प्योर पानी अंदर है, अब मैं इसका हेड का ऊपर वाला हिस्सा आपको बताता हूँ। ये यहाँ पानी ऊपर चढ़ना शुरू हो जाता है, यहाँ से यहाँ पर आना शुरू हो जाता है। यहाँ अंदर एक आप ध्यान से देखोगे कि शेक बना हुआ है राइट हैंड साइड पे, यहाँ से पानी होकर बाहर इस तरफ आता है, जिसको हम आउटपुट कहते हैं। आप देख रहे होंगे। अब इसको मैं एक बार रख कर दिखा देता हूँ और दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक तरफ से पानी इनपुट पे आता है और यहाँ से बाहरली साइड से भरना शुरू हो जाता है। जैसे ही पानी का प्रेशर बढ़ना शुरू होता है तो जो पानी में IMPURITIES है वो बाहर रह जाती हैं फाइव माइक्रोन या उससे ऊपर, और जो इसका प्योर पानी है वो फिल्टर के यहाँ अंदर आना शुरू हो जाता है, इसकी अंदरली सतह पे इकट्ठा होना शुरू हो जाता है, ऊपर आना शुरू हो जाता है। और यही पानी यहाँ ऊपर चढ़कर इस तरफ को होल बना हुआ है, रास्ता बना हुआ है, जैसे आप ये एरो का इंडिकेटर देख रहे हो, यहाँ से पानी प्योर होकर बाहर निकलता है और फर्दर प्योरिफिकेशन के लिए आरओ के साथ हम अटैच कर देते हैं।